हेलो नमस्कार दोस्तों, physical Education Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नए वर्ष की सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। उम्मीद करते हैं कि आपका नया वर्ष बहुत ही अच्छा हो और आपको ज्वाइनिंग दे दी जाए। इस नए वर्ष में आपके घर खुशियाँ आए। तो PTI भर्ती की जो फर्जी डिग्री को लेकर लगातार अपडेट चल रही है, उस पर अपने चर्चा करेंगे कि कौन सी वो चार जगह हैं जहां से उनकी जांच ज़्यादा होंगी, उनको घबराने की आवश्यकता है या नहीं है, उनको क्या करना है, पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। तो आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को छोड़कर मत जाइएगा। संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं PTI भर्ती से जुड़ी हुई, क्योंकि जो फर्जी डिग्री है उनके बोरे भर भर के प्राप्त हो रहे हैं। कारण क्योंकि एसआई के बहुत से इंटरव्यू वायरल हो रहे हैं, उनकी वजह से ऐसे है कि हर भर्ती के अंदर फर्जी डिग्रियां बांटी गई है। तो उन सब को मद्देनज़र रखते हुए ही इनकी गहनता से जांच की जाएगी। देख लेते हैं कौन-कौन सी जगह हैं। अखबार की न्यूज़ है, इसके अंदर बताया गया है कि जहां सीकर, जम्मू, नागपुर और यूपी की डिग्रियों की होगी विशेष जांच। अगर इन चार जगह से आपने डिग्री कर रखी है तो आपकी जांच की जाएगी, जांच की जाएगी। ऐसा नहीं है कि हर वहाँ की डिग्रियाँ फर्जी है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। फर्जी डिग्री तभी घोषित होगी जब आपने जिस कॉलेज से की है उस कॉलेज में आपका कोई भी रिकॉर्ड नहीं होगा। वो कॉलेज आपको साफ इनकार कर देगा कि हमारे पास इसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, ये हमने डिग्री नहीं दी है। देख लीजिए, आवेदन सत्यापन के लिए समय दिए गए दस्तावेज का होगा मिलान। आपने जो आवेदन किया था उस समय जो दस्तावेज दिए थे उनका भी मिलान होगा। अगर मिसमैच होता है तो आपकी डिग्री को फर्जी मान लिया जाएगा। आपकी जो स्क्रूटनी फॉर्म है और आपने जो फॉर्म आवेदन किया था उस समय जो आपने डॉक्यूमेंट लगाए थे उन्हीं डॉक्यूमेंट की जांच की जाएगी। तो ये बात को विशेष ध्यान में रखना। अगर ऐसा होता है कि आपकी मिसमैच होते हैं तो आपको फर्जी करार दे दिया जा सकता है। और अगर आपने एफिडेविट लगा रखा है तो हो सकता है कि आपकी उसकी जांच भी हो जाए। तो आपको बिल्कुल भी घबराने की आवश्यकता नहीं, किसी की मिस्टेक से हुई है तो उनकी जांच हो जाएगी और जांच में क्लियर हो जाएगा। तो जिन भी साथियों ने PTI की डिग्री घर बैठे पैसे देकर उन्होंने कॉलेज में एक दिन भी नहीं गए, उनको डायरेक्ट डिग्री मिल गई है, उनको थोड़ा सावधान होने की आवश्यकता है। क्योंकि बीपीएड की डिग्री जिनको घर डायरेक्ट दी गई है उन पर संकट आने वाला है और उनकी डिग्री फर्जी भी हो सकती है। क्योंकि अगर आप कॉलेज में गए हैं, रेगुलर आपने वहाँ क्लासें लगाई है, वहाँ का सिस्टम मैनेजमेंट देखा है, तो आप वहाँ जाकर लगा सकते हैं, रिट भी लगा सकते हैं, आप अपनी बात भी रख सकते हैं कि हमने यहाँ से बीपीएड की है और उसका आपको प्रूफ भी मिल जाएगा। अगर आपने घर डायरेक्ट मंगवाई है तो आपको बहुत परेशानी होने वाली है, क्योंकि अगर आपने इन चार जगह से सीकर, जम्मू, नागपुर और यूपी के विश्वविद्यालय दस्तावेज की जांच के लिए बोर्ड कमेटी बनाएगी और उस कमेटी के अनुसार इनके डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे, वेरीफाई किए जाएंगे कि ये वैलिड है या नहीं है। अगर वो वैलिड है तो आपको कहीं भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। और भी काफ़ी भर्तियां हैं जिनमें डिग्री फर्जी होने की संभावनाएं हैं, देख लीजिए। लगातार अपडेट आ रही है। PTI fireman N NTT भर्ती में फर्जीवाड़ा, अभ्यर्थियों को बांटी फर्जी डिग्रियां। ये देख लीजिए, ये कुछ मार्कशीट भी दे रखी है फर्जी डिग्रियों की। फर्जी दस्तावेज तीनों भर्तियों में जुड़े और ये बोरे भर भर कर ये डिग्रियां प्राप्त की गई है। PTI भर्ती में भी देख लीजिए फर्जी डिग्रियों की बात चल रही है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, जांच होती रहेगी, हर भर्तियों में होती है, हर भर्तियों में ये मुद्दा उठता है कि फर्जी डिग्री वाले, जीरो नंबर वाले, जीरो नंबर वाले बिल्कुल निश्चिंत रहें, आपका चयन हो जाएगा, आपको कहीं भी अब घबराने की आवश्यकता नहीं है। जिनके पास खेल सर्टिफिकेट नहीं है उनको भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। फर्जी डिग्री का मतलब है जिन्होंने घर बैठे बिना कुछ किए डिग्री प्राप्त की है और उस कॉलेज का कभी उन्होंने मुंह भी नहीं देखा, तो उनको दिक्कत आने वाली है। बाकी किसी को कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, कोई भी अभ्यर्थी फर्जी नहीं है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, मस्त रहें। 2023 आपके लिए खुशियों भरा होगा। तो ऐसी ही अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।